हेलो माई फ्रेंज तो कैसे हो आप सब लोग तो आपका स्वागत है मेरी यूटूब चैनल पे तो आज हम बनाने जा रहे हैं वेच कलब सेंविच अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, सेज, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना मत बुलना तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले एक बावर में आदा कप जितनी सिमला मेर्च, आदा कप जितना प्यास, आदा कप जितना घाजर और उपर से एक बारे कटी हुई हरी मेर्च अड़ कर देंगे अब हम उसके अंदर आदा चमच जितना चिली फ्लेक्स, आदा काली मीर्च पाउडर और स्वाद के अनुसा थोड़ा सा हम नमक एड़ कर देंगे और उपर से आदा चमच जितना हम चाट मसाला एड़ कर देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे तो अब मैंने यहां पर सेंविच बनाने के लिए वाई ब्रेट का यूज किया है आप चाहे तो ब्राउन ब्रेट का भी यूज कर सकती हो और उसके उपर हमने जो मैयूनिस का मिक्षर बनाया था वो अब हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे अब हम दूसरी ब्रेट ले लेंगे और इसके उपर हम टमेटो केचप लगाएंगे और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे तो एक ब्रेट पे हमने मैयूनिस का मिक्षर लगाया और एक ब्रेट पे हमने केचप लगा दिये अब हम जी स्प्रेड के ऊपर केचप स्प्रेड किया है उसके ऊपर कटी हुई ककड़ी, टमाटर और प्याज एड़ कर देंगे आप चाहो तो उसके ऊपर हम दूसरे वेजिटेबल भी एड़ कर सकते हैं जैसे सिमला मिर्श है, गाजर है यह सब कुछ भी वेजिटेबल सैन्वीच के अंदर हम एड़ कर सकते हैं बट यहाँ पर मैंने टमाटर ककड़ी और प्याज ले लिया है वेज क्लब सैन्वीच बनाने में भी बहुत इजी है और बच्चों को भी अच्छी लगती है अब हम उसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लैक्स और थोड़े से औरगानो एड़ कर देंगे अब हम उसके ऊपर एक चीज की स्लाइस एड़ कर देंगे अगर आपको चीज अच्छा नहीं लगता है तो आप स्कीब भी कर सकते हो अब हम ये वाली ब्रेट को इसके ऊपर रख देंगे यहाँ पर मैंने एक स्लाइस चैड़ चीज का यूज किया है अगर आप चाहे तो दो स्लाइस भी एड़ कर सकते हो अब हम तीसरी ब्रेट ले लेंगे और इसके ऊपर हम बटर लगा देंगे बटर लगाना भी और आपको अच्छा नहीं लगता है तो आप इसको स्कीब कर सकते हो अब हम एक तवा ले लेंगे तवा के ऊपर थोड़ा सा हम बटर एड़ कर देंगे बटर थोड़ा सा गरम हो जाए उसके बाद हमने जो सैन्विच बनाई थी वो अब हम रख देंगे अब हम उसके उपर थोड़ा सा बटर एड़ कर देंगे ताकि हमारा चीज है वो अच्छे से मैल्ट हो जाए and हमारी sandwich है वो अच्छे से crispy हो जाए इसको हमें ज्यादा high flame पे toast नहीं करना है इसको हमें medium flame पे toast करना है high flame पे आप toast करोगे तो हमारी sandwich का color ज्यादा brown हो जाएगा और अंदर से cheese melt नहीं होगा इसलिए इसको हमें medium आज पे अच्छे से टोस्ट कर देना है तो फाइनली हमारी सेंविच रेडी हो गई है तो अब हम इसको निकाल के कट कर देंगे एंड इसको सव कर देंगे